संप्रदाय के बारे में प्रश्न किया है। हमारे देश में संप्रदायों का बड़ा बोलबाला है। हर आदमी दूसरे से पूछता है, आप किस संप्रदाय के हैं? चार संप्रदाय चल रही है हमारे भारत में। एक संप्रदाय ब्रह्मा से मानते हैं, उसके आदि। दूसरे शंकर से मानते हैं आदि। तीसरे लक्ष्मी से मानते हैं आदि। चौथे सनकादिक परमहंसों से मानते हैं आदि। ये चार संप्रदाय चल रही हैं। और भी है और रोज बनती जा रही हैं। बेचारा एक भगवान उसको पाने के लिए ये लड़ाई है। अगर किसी महापुरुष से कोई संप्रदाय मानी जाए तो लाखों महापुरुष हो चुके, फिर लाखों संप्रदाय होंगी। जैसे रामानुज संप्रदाय है आजकल, शंकराचार्य की संप्रदाय है आजकल, तो सबसे पहले शंकराचार्य को लो, ये सबसे पुराने हैं, यानी ढाई हजार वर्ष पहले हुए हैं शंकराचार्य। उसके बाद फिर सब हुए हैं रामानुजाचार्य, माध्वाचार्य, निम्बार्काचार्य। तो शंकराचार्य से संप्रदाय मानने वाले जरा जवाब दे कि शंकराचार्य के गुरु कौन थे? गोविंदाचार्य। उनसे क्यों नहीं कहते कि हम गोविंदाचार्य संप्रदाय के हैं? गोविंदाचार्य के गुरु गौड़पादाचार्य, तो ये क्यों नहीं कहते गौड़पादाचार्य के संप्रदाय के हम हैं? गौड़पादाचार्य के गुरु शुकदेव परमहंस, ये क्यों नहीं कहते शुकदेव परमहंस के संप्रदाय के हम हैं? शुकदेव परमहंस के गुरु वेदव्यास, ये क्यों नहीं कहते हम वेदव्यास के संप्रदाय के हैं?
और अगर शंकराचार्य के संप्रदाय के कहते हैं तो शंकराचार्य के चेले कहेंगे, हमारी संप्रदाय भी बोलो। फिर तो सभी महात्माओं की संप्रदाय हो जाएगी। तुलसीदास की संप्रदाय, सूरदास की संप्रदाय, मीरा का संप्रदाय, सबकी संप्रदाय हो जाएगी। ये नासमझी की बातें हैं। अरे भाई, तीन ही तत्व तो है। अगर आप लोगों से कोई संप्रदाय के बारे में पूछे तो सीधा सीधा जवाब देना कि ये बताइए कि जीव के सिवा कौन बचा। एक तो जीव है, यानी हम सब मायाधीन। नंबर दो, भगवान है। नंबर तीन, माया है। चौथा तो कोई तत्व है नहीं। कहीं लिखा है चौथा तत्व। तो हमारे सिवा दो बचे, एक भगवान, एक माया। तो हम सब जीव इन्हीं दोनों में किसी के फॉलोवर होंगे, या तो हम भगवान की पार्टी के होंगे, या तो माया की पार्टी के होंगे। तीसरी कोई चीज़ है ही नहीं जिसकी पार्टी बने। तीसरे तो हम ही लोग हैं बनने वाले। तो जो भगवान को अपना इष्ट मानते हैं, भगवान में आनंद मानते हैं और भगवान की भक्ति करते हैं, वो भागवत संप्रदाय के हो गए। और जो संसार में सुख मानते हैं और संसार को ही अपना सर्वस्व मानते हैं, वो माया संप्रदाय के हो गए, बस छुट्टी। अब अगर भगवान में भी आप ये कहें कि कौन से भगवान के हैं, तो अनंत भगवान हो चुके हैं, अनंत अवतार। अवतारा ह्यसंख्येया, भागवत कह रही है भगवान के अनंत अवतार हो चुके हैं, तो एक एक अवतार के संप्रदाय बन जाएगी। है तो सब भगवान ही वो।
तो इसलिए बस दो संप्रदाय है, एक भगवान की, एक माया की। वाजश्रवा नाम के मुनि हुए थे गौतम कुल में। ये वेद की बात बता रहा हूँ, अनादि वेद की। वाजश्रवा के पुत्र का नाम था अरुण। अरुण के पुत्र का नाम था उद्दालक। उद्दालक के पुत्र का नाम था नचिकेता। तो वेद में नचिकेता और यमराज का संवाद लिखा है। तो उसमें पहले तो यमराज ने बड़ी मीठी मीठी बातें बताई नचिकेता को, लालच दिया। स्वर्गे न भयम किंचनास्ति, स्वर्ग में कोई भय नहीं है, यमराज ने कहा। बड़ा सुख है। नचिकेता ने कहा, मुझे मालूम है क्या है स्वर्ग में, मुझे स्वर्ग नहीं चाहिए। तो जब देख लिया यमराज ने कि नचिकेता बड़ा विरक्त और ज्ञानी है, ये हमारे चक्कर में नहीं आएगा, तो उन्होंने कहा, अच्छा बेटा सुनो, अन्य श्रेयो न दूतैव प्रेयस तयो श्रेय आददानस्य साधु भवति हीयतेऽर्थात याउ प्रेयो वृणीते। देखिए कितना बढ़िया निरूपण है वेद में। बेटा देखो, दो तत्व हैं जीव के अतिरिक्त, एक भगवान एक माया। तो इन दोनों को जो रास्ता जाता है, तो एक रास्ते का नाम श्रेय, एक रास्ते का नाम प्रेय। तो जो श्रेय के मार्ग से जाता है वो आनंद पा लेता है, दुख समाप्त हो जाता है उसका। और जो प्रेय के मार्ग से जाता है वो दुख ही दुख पाता है, अनंत काल तक चौरासी लाख में घूमता है।
ये वेद मंत्र का अर्थ। तो बस दो संप्रदाय हुई, या तो श्रेय को कोई चले, या प्रेय की ओर चले, या तो भगवान की ओर चले, या तो संसार में सुख मान ले, उधर भागे। तीसरा कोई एरिया नहीं है जहाँ कोई भागेगा। तो इस प्रकार बस दो संप्रदाय है, एक भगवान के मानने वाले और एक माया में सुख मानने वाले। अब माया में तीन गुण है, सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण। तो सत्वगुण का जो लक्ष्य है स्वर्ग है, रजोगुण का मृत्युलोक है, तमोगुण का नरक है। इसमें भी अपना अपना लक्ष्य है। कोई स्वर्ग जाना, जाने का प्रयत्न साधना करता है, कोई मृत्युलोक के लिए करता है, कोई नरक के लिए करता है। अरे कहता नहीं है कि हम नरक के लिए कर रहे हैं, लेकिन चोरी, डकैती, मर्डर, शराब, कबाब में जो लगा है वो नरक जाएगा ही। वो भले ही मुंह से बोले मुझे नरक नहीं चाहिए, अरे नहीं चाहिए तो ये सब क्यों करते हो? <laughs> चाहिए क्या न चाहिए से मतलब नहीं है। हम नहीं चाहते हमारे शरीर में कहीं दर्द हो, लेकिन हम कुल्हाड़ी से मारेंगे पैर में, अरे तो दर्द होगा ही फिर तो। तुम जो कुछ कर रहे हो उसका फल तो भोगना पड़ेगा। तो इसलिए बस दो ही संप्रदाय है और बाकी सब झगड़ा तो हम लोगों का बनाया हुआ है। ए भगवान तो संप्रदायों से परे है, वो मत मतांतर से, वो बुद्धि से, तर्क से, इन सब के चक्कर में नहीं रहता। वो तो भोले बालक के वो भोलेपन वाले सरल स्वभाव वालों से प्यार करता है, वो इन लोगों से नहीं करता है, संप्रदायवादों से। इसलिए अगर कोई कहे तो कभी लड़ना झगड़ना नहीं, बड़े प्यार से कह देना कि देखो भैया मैं तो ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूं, ये सुना है कि एक भगवान है एक माया है, तो जो भगवान का भक्त है वो भगवान का संप्रदाय वाला है, जो माया का भक्त है वो माया के संप्रदाय वाला है। तो मैं भगवान का भक्त बनना चाहता हूं तो मैं उसी संप्रदाय का हूं। छुट्टी।